हाई फ्रेंड्स वालकम टू माई चैनल मैं हूँ साना खान और आज हम बनाने वाले हैं भौधी यम्मी सा गाजर मूली और हरी मिर्ची का आचार जिसे आप स्टोर भी कर सकते हैं मैं आपके साथ कुछ टिफ सेंट्रेक्स भी शेयर करने वाली हूँ जिससे आपका आचार जल्दी खराब नहीं होगा तो चलिए बनाना शुरू करते हैं साथ हरी मिर्ची हैं जिसको मैंने इस तरीके से लंबाई में कट कर लिया है बीच में से काट करके त्यार कर लिया है तो इन सारी चीजों को हम एक बड़े बावल में बड़े बरतन में निकाल लेते हैं तो यहां पर हमने एक थाली ले लिए थाली के अंदर हम इसे निकाल होगा क्योंकि हमारे जो अचार होता है तो इस OC मौश्यर की वज़र से पानी की वज़र से खराब होता है तो सब्सक्राइब हमने डाल दी आधी च्टी चमश लग चाहन् man फिर मैं इसे आपको दिखाती हूँ को दो घंटे हो गए है मैंने इसे दो घंटे के लिए छोड़ दिया था ऐसे किचिन काउंटर पर और यह देखिए सब्जियों ने काफी सारा पानी छोड़ दिया है तो इस पानी को हम निकाल लेंगे और इस सारी सब्जियों के चल्ली मे रख करके एक घंटे आदे घंटे के लिए छोड़ देंगे तो मैं इसे चल्ली में डाल करके आदे घंटे के लिए छोड़ दूँगी जैसे इसका थोड़ा बहुत पानी जो इसके अंदर रह गया वह भी निकल जाएगा तो यह देखिए इस तरीके से हम इसे किसी बरतन के पर रख देंगे इसे इसका एक्स्ट्रा मॉशन निकल जाए सारा पानी हमें निकाल देना इसमें से और आदे घंटे के बाद हम इसे एक बड़े बरतन में थाली में या प्लेट में फैला करके थोड़ दर के लिए आप इसे धूप में रख दीजिए नहीं दूप आती है तो आप इसे पंखे के निचे रख के थोड़ा सा सुखा लेजिए तो जब तक हमारी सबजिया सुखरी मैंने कड़ाई में दो चमश लिया है राई राई के दाने काले वाले आंच में लिया है दो चम ची समे हम सौफ लेंगे इन सारी चीजों को हमें ड्राइ रोस्ट करना अब वैसे तो इंको ऐसे भी पीछ सकते हैं लेकिन इनकी अंदर जो हलका सा मौश्यर होता है तो उसको हम थोड़ा सा ड्राइ कर लेंगे तो हमारा चार जल्दी खराब नहीं होगा 1 फोर टी स्पून हम इसमें मैथी दाना डालेंगे मैथी दाना जादा नहीं करना है नहीं तो आपका चार कड़वा हो सकता है तो इसमें थोड़ा साई मैथी दाना डालेंगे जिससे टेस्ट हमारा अच्छा हो जाएगा और आदा छोटी चमच अजवाइन डालना है इमेनिटी के लिए अच्छे होती है काली मिर्स और हमारे हमीं चेल के लिए उन्स पर नहीं है इनको हम सी इनको अधाल की अच्छी खुषर दोनगों का वह रही है उनको हम फ्लेम को प्रक्राइब करेंगे और इसको थोड़ा सभी थन्डा पर और सब्सक्राइब तर्दरह सा पीस लेंगे मिकसी में चला और करके अधिये मसालों ऑल निका लिए मुझे ठंडा हुने देते हैं और ठंडा करने के बाद मिकसी में चला करके पाउडर बना लेंगे अगेज़् एमें उन फूर्ट कप ले लिया है य। और छाधा थंडा करने के बाद आदा चोटी चमस हींग डालेंगे हींग का बहुत अच्छा थंदा होने देते हैं हमारी सारी सब्सष्जिय हमने थोड़ी सी ड्राय कर लिए हैं अगर आपको इसे बहुत जादा लंबे टायम के लिए रखना एक साल के लिए स्टोर करना है तो आप इसको दूप में दो-тीन घंटे के लिए अच्छी सिर्क का मॉश्र कर ले और आपको एक महिने के लिए एक हफते-दौ हफते के लिए बनाना है तो आप इसको बहुत जरता बश्की चमज का ब्साइब करा है कि का कशमीरी लाल मिर्स के लिगया कश्मीरी फैल coat फैसके आफ नमक में लेकिन आटा सब्सक्तप्राइब कर लाता है इसके अंदर रेखे आधा सब्सक्ताइब वो प्रेजर्वेटिक वो का भी काम करता है तो थोड़ा से जादा डाल सकते हैं आदा शुड़ी चम्मज काली मिर्ट का पाउडर डाल रही हूँ मैं यहां पे और जो हमने मसाला रोस्ट किया था उसको मैंने यहां पे देखिए इस तरीके से पीस करके त्यार किया है वो मसाला हम इसके अंदर सारा डाल देंगे इसको एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे अचार को मिक्स करने के लिए आपको सुख ही चम्मज का ही इस्तिमाल करना है आपके चम्मच में जरा भी पानी या मौश्यर नहीं होना चाहिए जब आप अचार को मिक्स करें तो एक अलग सी चम्मच विल्को ड्राय करके फिर आप उससे आप अपने अचार को चलाएं तो यहां पर मैंने अचार को थोड़ा सा मिक्स कर लिया है वैसे तो अचार में हमें और कोई चीज डालें की ज़रत नहीं है अभी हम सिफ इसमें तेल डालेंगे लेकिन हम यहां पर अचार को खटा मीठा टेस्ट देने के लिए यहां पर दो छोटी चम्मच चीनी डाल रहे ह इसमें और इसके बाद हम इसमें ओयल डाल देंगे जो हमने करम किया था हिंग डाल करके तो हिंग वाला ओयल इसके अंदर पूरा एड़ कर लेंगे और इसको एक बार अच्छी तरह से चला देंगे अगर आप अचार को बहुत ज़्यादा लंबे टाइम के लिए स्टोर करना चाहते हैं तो आपको यहां पर ओयल की क्वान्टेटी बढ़ाने पड़ेगी यहां पर आपको तकरिबन आदा कप ओयल डालना पड़ेगा इतने अचार में और उसके बाद आपको इसको धूप दिखानी पड़ेगी मैं इसको ज्यादा टाइम स्टोर नहीं करूंगी मेरे यहां पर अचार पंदर दिन या एक महिने में खतम हो जाएगा इससे ज्यादा नहीं चलेगा तो बस मैं इसको ज्यादा तेल में डालूंगी कम ओयल में बनाऊंगी तो अगर आपको इसे लंब टाइम के लिए चलेगा सब्जीयों को आपको थोड़ा सा ज्यादा देर के लिए ड्राय करना पड़ेगा दूप में ड्राय करेंगे तो और ज्यादा अच्छा रहेगा जिससे आपका चार काफी लंबे टाइम तक खराब नहीं होगा जब भी आप अचार को स्टोर करेंग अगर फिर भी लगता है आपको के हमारा चार जल्दी खराब हो जाएगा तो आप इसमें विनेग़र दाल सकते हैं चार चुटे चमच विनेगर डाल करके आप इसमें रख दीजेए आपका अचार नहीं खराब होगा और जब भी आप अचार निकालें कंटेनर से तो आप बिल्कुल सूखे चमच का इस्तेमाल करें, बिल्कुल यह मौशन ना हो, चमच को उपर गीला चमच इस्तेमाल नहीं करें कंटेनर के अंदर, तो इन चीजों का धियान में रखके, आप अगर अचार को रखाखाब तो आपका अचार सालों साल खराब नहीं होगा तो आप इस अचार की रेसेपी को ट्राइ करें वीडियो अच्छी लगे ते वीडियो को लाइक करें शेयर करें थैंक्स वाचिन दूस्ट करें